यह पोस्ट बीबीसी के पूर्व पत्रकार जे सुशील का है। मैं आईआईएमसी से पास हुआ तो मुझे कोई नौकरी नहीं मिली, जबकि मैं सेकंड टॉपर था क्लास का। नौकरी किसी को नहीं मिली थी। JNU कैंपस देखा था तो इच्छा थी कि यहाँ पढ़ ले। पहली बार अप्लाई किया, नहीं हुआ। अगले साल आते आते अमर उजाला की नौकरी से निकाला जा चुका था। घर से पैसे आने नहीं थे, रहने को घर नहीं था, खाने को पैसे नहीं। मैंने JNU का फॉर्म भरा था लेकिन तैयारी करने को किताबें नहीं थी। मैं दोस्तों से उधार ले लेकर ऐसी हालत में था कि शर्म आती थी पैसे मांगने में किसी से। ऐसे में JNU में कई बार मेस में जाकर चुपचाप थाली उठा लेता था। मेस वर्कर ने एक बार कहा था कि पर्ची कहाँ है, मेरी शक्ल पर ही लिखा था मैं भूखा हूँ। एक बार मैंने कहा बहुत भूख लगी है, तो मेस वर्कर ने थाली में सब्जी डालकर बोला बैठ जाओ। आगे बढ़ने पर मेस मैनेजर के टोकने का खतरा था। ऐसे तीन चार बार हुआ। ये लिखते लिखते हाथ कांपते रहे हैं। मैं कई रातों को JNU के बस स्टैंड पर सोया हूँ क्योंकि मेरे पास सोने की जगह नहीं थी। ऐसे कई दिन मुझे JNU के दोस्तों ने देखते ही नाश्ता कराया है बिना ये पूछे कि मेरा हाल क्या है। सब जानते थे मेरी हालत ठीक नहीं है। मेरी ऐसी हालत देखने वाले कुछ लोग अभी भी फेसबुक पर मेरी मित्र सूची में हैं। ऐसे ही एक दिन JNU के एक सीनियर ने देखा तो बातचीत होने लगी। बातों बातों में उन्होंने कहा कि सोने की दिक्कत हो तो कमरे में आ जाया करो, कभी भी चेकिंग होती है लेकिन संभाल लेंगे। मैं गया नहीं। JNU के ही एक छात्र ने पुरानी किताबें दी तैयारी करने के लिए। मैं बिना अतिशयोक्ति के ये कह रहा हूँ कि भूख लगने पर मैंने भीगा गमछा पेट पर बांधा है और पढ़ाई की है। उस पर भी बस नहीं हुआ। परीक्षा से पहले एडमिट कार्ड नहीं आया तो JNU के उस समय के छात्र नेता ने खुद जाकर एग्जाम कंट्रोलर से लड़ाई कर मुझे एडमिट कार्ड दिलाया। JNU में आज भी एमए के लिस्ट में मेरी फोटो नहीं है क्योंकि मेरे एडमिट कार्ड में फोटो नहीं थी। नए एडमिट कार्ड के लिए पैसे भरने पड़े, वो उस छात्र नेता ने अपनी जेब से दिए जो मैंने साल भर बाद उन्हें वापस किया। एडमिशन के बाद मेरे पास मेस बिल देने को पैसा नहीं था। मेरे पिता महीने के हजार रुपए भेजने तक के लिए सक्षम नहीं थे। उन्होंने किसी से उधार लेकर पंद्रह सौ रुपये के साथ मुझे JNU भेजा था, जिससे मैंने पहले सेमेस्टर की फीस करीब साढ़े चार सौ रुपये भरी थी। छह महीने तक मेरे एक दोस्त ने पैसे दिए मेस बिल के। अगर सेमेस्टर की फीस आज जितनी होती तो मैं सच में पढ़ नहीं पाता। मेरे जैसे कई गरीब छात्र हैं JNU में आज भी। कुछ साल पहले मैं बुलेट से आ रहा था कैंपस तो एक लड़का हवाई चप्पल में पैदल चलता हुआ मिला। चेहरे पर उदासी थी। उसने हाथ दिया तो मैंने गाड़ी पर बैठा लिया। बातों बातों में रुआंसा हो गया। मैं पूछने लगा तो वही सब, पिता किसान थे, महीने के मेस बिल का आठ सौ रुपये तक भेज नहीं पा रहे थे। बहुत संघर्ष है पढ़ाई के लिए। जिनके पास पैसे है वो ये कभी नहीं समझेंगे।